नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि एल्डो टील टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, एल्डो टील टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और एल्डो टील टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि एल्डो टील टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, LDOTL एक grand name है, LDOTL tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है, LDOTL tablet के अंदर salt composition amlodipine 5 mg और tell me certain 40 mg होता है, जब किसी व्यक्ति का blood pressure किसी एक दवा से नियंतरण में न हो रहा हो, तब डॉक्तर दो दवाओं के combination वाली LDOTL tablet को लेने की सला दे सकता है, LDOTL tablet का उप्योग hypertension होने पर किया जाता है, यानि जिन व्यक्तियों का blood pressure अधिक रहता है, उन व्यक्तियों में blood pressure को कम करने के लिए LDOTL tablet का उप्योग किया जाता है, LDOTL tablet blood pressure को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने के जोखिम को कम करती है, क्योंकि लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वज़ह से kidney failure, heart failure, दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है, इसके अलावा लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वज़ह से आखों की blood vessel भी damage हो सकती है, और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है, एक नॉर्मल व्यक्ती का blood pressure 120-80 होता है, अगर किसी व्यक्ती का blood pressure उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है, तो हम क कि उस व्यक्ती का blood pressure ज्यादा है, side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में eldo-tl tablet की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में eldo-tl tablet की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान होना, उल्ती आने का मन होना, हाथों वपैरों में सूजन होना, पेट में दर्ध होना, चक्कर आना, घबराहट होना, दस्त होना, नीन अधिक आना, कमर में दर्ध होना और blood pressure ज्यादा कम होना आधी side effects eldo-tl tablet की वज़ह से हो सकते हैं, अब हम discuss करेंगे कि eldo-tl tablet को कैसे लेना recommended होता है, eldo-tl tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को dr. eldo-tl tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं, eldo-tl tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको eldo-tl tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, अब हम डिसकस करेंगे की eldo-tl tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरण में करने के लिए आपको eldo-tl tablet के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए, इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरण में लाने के लिए आपको regular exercise करनी चाहिए, प्रेग्मेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए eldo-tl tablet का सेवन करना सुरक्षित वर recommended नहीं है, eldo-tl tablet मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है, और स्तन प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को eldo-tl tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर और अगर आपका अलो-tl tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं